ये जी मेरे से पहले ना यश्वा रिव्यू दे रही है चीजों का चीजे उठा के ले गई है अस्ताम लेकुम जी कैसे हैं आप सब उमीड है कि सब ठीक ठाक होंगे ये जी मैंने और्गैनिक ट्रेवलर का रिव्यू करना था तो मैंने किया ही नहीं वो टाइम गुजर गया खैर मैंने इसको यूजरूर किया है सबसे पहले ये जो मिलिकल जली क्लिंजर है ना मैं इसको समझती रही कि ये है जी क्लिंजर है तो ये क्लिंजिंग करने के तोर पर यूज होगा लेकिन ऐसे बिलकुल नहीं था ये क्लिंजर नहीं था ये तो फेस वोश था खैर लेकिन ये इतना अच्छा क्लिंजर है कि आपने अगर मेकप भी किया हो तो आप इसके साथ फेस वोश करें और अच्छी तरह उसको क्लिंज करें तो आपकी स्किन से सारा मेकप ऐसे ही जैसे आप किसी बहुत अच्छे क्लिंजर से या किसी भी मेकप रिमूवर से रिमूव करते हैं तो आपका वाटरप्रूफ मेकप जैसे रिमूव हो जाता है ना इस मेरिकल क्लिंजर से वो रिमूव हो जाता है नमबर एक ये नमबर दो मेरे फेस पे बहुत ज़दा एकनी थी तो मैंने इसलिए मंगवाया था तो पिमपल थे मात थे पे, चिंग पे चिक्स पे, बहुत ज़दा खैर मैंने इसकी बहुत ज़दा इंस्टाग्राम पे और इदर उदर बहुत ज़दा वियू देखे और बहुत ज़दा देखा कि ये काफी लोग यूज़ कर रहे हैं और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है तो मैंने फिर ये मंगवाया जब मैंने मंगवाया तो उसके ना मदब पांच-छे दिन बाद तो मुझे ये लगा कि ये कोई असर नहीं कर रहा ना ये फेस पर पिग्मेंटेशन हो जाती है उसको भी इसने रिडियूस किया या नहीं ये मिरिकल जाली क्लिंजर ये बहुत अच्छा है आपको ये ट्राय करना चाहिए तो आपकी स्कीन ऐसे टाइट हो जाती है इतनी ग्लोसी हो जाती है और इसके साथ भी जब आपने टॉनिक के इस तरह यूज करना है इसको कॉटन पे लगा के तो आपके सारे दिन का या जो भी है मैल और जो भी आप काम करते रहे हो सारा कुछ वह बहुत अच्छे से साफ कर कर देता है इसलिए यह दोनों चीजे हंडर्ड परसंट रिकमेंडेड हैं आप इनको जरूर यूज करें और सबसे बड़ी बात यह है कि इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं है मुझे कोई साइड इफेक्ट नहीं हुआ आप सब भी इसको यूज कर सकते हैं और मिरीकल क्लि वीडियो को जादा से जादा शेयर करें लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको मैं और से और वीडियो बना सकूं और दिखा सकूं थैंक यू सो मच अलाफेज